जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय माघ मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आप सभी जानते हैं कि माघ मास का पावन समय चल रहा है और इस वर्ष 2022 में माघ मास के स्नान 16 फरवरी तक चलेंगे और इस माघ मास में हम जितना भी भगवान की भक्ति करते हैं उसका अनंत गुना पुण्य फल भगवान की कृपा से हमें मिल जाता है। तो माघ मास के 10वें अध्याय की कथा को सुनाने से पहले हम आपको चार नियम बताने जा रहे हैं। इनको आप माघ मास के शेष बचे हुए दिनों में अवश्य इनका पालन करें। तो सबसे पहली बात तो ये है कि माघ मास में प्रातः स्नान आवश्यक है। आप प्रतिदिन अवश्य नहाएं, चाहे आप ठंडे पानी से नहाएं, चाहे आप गर्म पानी से नहाएं, लेकिन स्नान अवश्य करना चाहिए। लेकिन मान लीजिए अगर कोई बीमार हो, कोई स्नान ना कर सकता हो, कई बार वृद्ध लोग सर्दी के मौसम में प्रतिदिन स्नान नहीं कर पाते या और कोई मजबूरी हो सकती है, सर्दी के मौसम में स्नान नहीं किया जा सकता। तो अगर आप स्नान नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं है, आप मुंह हाथ धोकर भी भगवान की कथा सुन सकते हैं। भगवान मनुष्य की हर मजबूरी को समझते हैं, भगवान अंतर्यामी हैं, हमारे मन की भावना को जानने वाले हैं। इसलिए प्रातः स्नान ना भी हो सके तो भी भगवान की भक्ति अवश्य करनी चाहिए। उसके बाद दूसरी बात है कि माघ मास के इन शेष बचे हुए दिनों में श्रीमद् भगवद गीता का पाठ प्रतिदिन करना चाहिए या सुनना चाहिए। गीता के किसी भी अध्याय का पाठ आप करें या सुनें। तीसरी बात, माघ मास के इन शेष बचे हुए दिनों में श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा को आप अवश्य सुने या पढ़ें। चौथी बात, जितना हो सके आप में जितनी सामर्थ्य है उसके अनुसार कुछ न कुछ दान पुण्य अवश्य करना चाहिए। कहा जाता है कि देने को टुकड़ा भला, लेने को हरि नाम, अर्थात थोड़ा सा भी दान पुण्य अगर मनुष्य कर ले तो उसको भगवान की कृपा मिलती है और भगवान के नामों का जाप तो सदा करते ही रहना चाहिए। तो अब 10वें अध्याय की परम पावन कथा जो कि इस प्रकार है। आज यमदूत विकुंडल से आगे कहने लगा है कि एक बार भी गंगा जी में स्नान करने से मनुष्य सब पापों से छूटकर अत्यंत शुद्ध हो जाता है। जो गंगा जी को दूसरे तीर्थों के समान समझता है वह अवश्य नरक में जाता है। अर्थात गंगा जी की तुलना किसी और तीर्थ स्थान से नहीं की जा सकती, क्योंकि गंगा जी भगवान के श्री चरण कमलों से प्रकट हुई हैं, इसलिए गंगा जी के समान कोई दूसरा तीर्थ नहीं हो सकता। पतित पावनी मोक्षदायिनी माँ गंगा भगवान श्री हरि विष्णु जी के चरण कमलों से प्रकट हुई हैं और भगवान शिव शंकर भोलेनाथ जी ने गंगा माँ को अपने मस्तक पर धारण किया है, इसलिए गंगा जी के समान कोई दूसरा तीर्थ नहीं हो सकता। माँ गंगा परम पवित्र हैं, माँ गंगा का जल परम पवित्र है और जो उसमें स्नान करते हैं वो भी पवित्र हो जाते हैं। इसलिए गंगा जी के समान कोई दूसरा तीर्थ नहीं है। वह ब्रह्म जो संदेह रहित, प्रकृति से अलग और निर्गुण है, ब्रह्मांड में उसकी समानता किससे हो सकती है। गंगा जी का नाम हजारों योजन दूर से ही लेने वाला नरक में नहीं जाता। इसलिए मनुष्य को अवश्य ही गंगा जी में स्नान करना चाहिए। हे विकुंडल, जो ब्राह्मण दान लेने का अधिकारी होकर भी दान नहीं लेता, वह आकाश के नक्षत्र में चंद्रमा के समान है। जो कीचड़ से गऊ को निकालता है, जो रोगी की रक्षा करता है या जो गौशाला में मरते हैं, वे आकाश में तारागण होते हैं। प्राणायाम करने वाले मनुष्य सदैव उत्तम गति को प्राप्त होते हैं। प्रातः समय स्नान के पश्चात जो सोलह प्राणायाम करते हैं वह घोर पापों से बच जाते हैं। जो पराई स्त्री को माता के समान मानते हैं वे कभी भी यम की यातना को नहीं भोगते हैं। जो मन से भी कभी पर स्त्री का चिंतन नहीं करता वह दोनों लोकों को अपने अधीन कर लेता है। पराई स्त्री को माता के समान समझने वाला सदा ही भगवान का प्रिय होता है, उस पर भगवान की अनंत कृपा होती है। जो पराये धन को मिट्टी के समान समझता है वह अवश्य ही स्वर्ग में जाता है। जिसने क्रोध को जीत लिया मानो उसने स्वर्ग को ही जीत लिया। जो माता पिता की सेवा देवता के तुल्य करता है वह यमद्वार नहीं देखता। इसलिए माता पिता की सेवा सबको अवश्य करनी चाहिए। माता पिता की सेवा से भगवान भी प्रसन्न हो जाते हैं और जिस पर भगवान प्रसन्न हो जाएं उसको अवश्य ही भवसागर से पार कर देते हैं। इसलिए माता पिता की सेवा परम आवश्यक है। जो गुरु की सेवा करते हैं वह ब्रह्मलोक को प्राप्त होते हैं। शील की रक्षा करने वाली स्त्री धन्य है, शील भंग करने वाली यमलोक को जाती है। जो वेदों और शास्त्रों को पढ़ते हैं या पुराण और संहिता पढ़ते और सुनते हैं तथा जो स्मृति का व्याख्यान और धर्मशास्त्र समझते हैं या जो वेदांत में लीन रहते हैं वह पाप रहित होकर ब्रह्मलोक को प्राप्त होते हैं। जो अज्ञानियों को वेद शास्त्र का ज्ञान देते हैं वे देवताओं से भी पूजित होते हैं। यमदूत ने आगे कहा है कि श्रेष्ठ यमराज ने हमको यही आज्ञा दे रखी है कि तुम किसी वैष्णव को मेरे पास कभी मत लेकर आना। हे विकुंडल, पापी लोगों को इस संसार रूपी नरक को पार करने के लिए भगवान की भक्ति के सिवाय दूसरा और कोई उपाय नहीं है। भगवान की भक्ति ना करने वाले मनुष्य को चांडाल के समान समझना चाहिए। भगवान के भक्त अपने माता-पिता दोनों के कुलों को तार देते हैं और उनको नरक में नहीं रहने देते। और जो मनुष्य वैष्णव का भोजन करते हैं वे भी भगवान की कृपा से श्रेष्ठ गति को प्राप्त होते हैं। बुद्धिमान को सदैव वैष्णव का अन्न खाना चाहिए। इससे बुद्धि पवित्र होकर मनुष्य पाप कर्म नहीं करता। जो वैष्णव पुरुष होते हैं उनका संग सदा ही भगवान की प्राप्ति करवाने वाला है। गोविंदाय नमः इस मंत्र का जाप करता हुआ जो मनुष्य मृत्यु को प्राप्त होता है वह भगवान के परम धाम को प्राप्त होता है, इसमें संदेह नहीं है। जो मनुष्य ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस द्वादशाक्षर मंत्र का जाप करते हैं उनके बड़े-बड़े ब्रह्म हत्या इत्यादि के सारे पाप नाश हो जाते हैं। उनके सभी पापों का नाश भगवान की कृपा से हो जाता है। इसलिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप अवश्य करना चाहिए। यह द्वादशाक्षर मंत्र भगवान को अत्यंत प्रिय है। तो इस प्रकार माघ मास महात्म्य के 10वें अध्याय की कथा का यहीं पर विश्राम होता है। इस कथा में भगवान की भक्ति की महिमा की बड़ी सुंदर व्याख्या की गई है। यमदूत ने विकुंडल से भगवान की भक्ति की महिमा को बड़े सुंदर शब्दों में कहा है। इसलिए माघ मास में भगवान की भक्ति का विशेष रूप से अधिक से अधिक प्रयास करना चाहिए। जितना हम भगवान की भक्ति करेंगे उतना ही हमारा जीवन भगवान के चरणों में लगेगा और भगवान हमें भवसागर से पार कर देंगे। तो आपने Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज की इस कथा को सुना। छोटा सा निवेदन, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली सभी कथाओं को आप सुन सकें। तो आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की माघ मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय गंगा मैया की, जय माघ मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।